बरेली की बड़फी का चौथा आउचलेट खरड में खुला उमदा मिठाईयों का एक खास ब्रांड और रिस्टॉंट बरेली की बड़फी खरड पहुँच चुका है पश्ची में उत्तर प्रदेश की विशिष्ट शैली में तयार मिठाईयों की ये चौथा आउटलेट है बाकी तीन आउटलेट चंडिगर, मोहाली और जीरकपुर में स्थित हैं जबकि चौथा आउचलेट खरड में खुल चुका है एवी ब्रदर्स की ये हेकाई यहाँ सीओ एक, प्लाजा एक सो सत्रा, छजु माजरा रोच, सेक्टर एक सो सत्रा, खरड परस्थित है बरेली की बरफी की संचालक, मुनी तंडर ने बताया कि उनके यहाँ पश्ची में उतर प्रदेश की स्टायल में मिठाईयां तयार की जाती हैं जिनका स्वात पंजाब में बनी मिठाईयों से अलग और लाजबाब है यहाँ का कलाकंद और अजीर की बरफी भी बेमिसाल है सभी मिठाईयां देशी घी में बनती हैं और इन्हें बरेली के हलवाईत खोद तयार करते हैं आउटलेट में मिठाईयों के अलवा एक शानदार रिस्टांट भी है जहां दक्षिन भारतिय उतर भारतिय चाइनीज और यह मेरा बरेली की बरफी का फोर्थ आउटलेट है ट्राइसिटी में आइक साल पहले मैंने फस्ट आउटलेट में ऑठलेट में जी लख्ली में कुला यह मेरा फोर्थ आउटलेट की आज़ी अग्या गाली की बरेली की बड़्ती नाम से अग्ड़ा तो उसके बारे मैंने शुट रही एक तो मैं खुद बरेली से हूँ मेरे जितने भी स्वीट बनाने वाले शेफ हैं, हल्भाई हैं, वो सब बर्यली से हैं मेरा मैकसिमम स्टाफ यहां पर सब बर्यली से है रेसिपीज सारी हमारी वहीं की हैं जो यूपी के ट्रडिशनल दरीके से मिठाई बनाई जाती है वही चीज फॉलो करके हम यहां स्टार्ट किया है क्या पीमस है यहां का फेमस सबसे आदा कनातन बरेली की बर्फी और ड्राइफूट अंजी बर्फी है जो हमारे हां सबसे आदा कस्टमर पसंद करते हैं और सबसे आदा विक्टा है कोई स्पेशल कुछ नहीं है सब कुछ सिंपल है तस प्यॉरिटी है यही स्पेशल है हमारे के इसमें जब जैसे आप अंजीर ड्राइफूट बर्फी है इसमें जो भी स्वीटनेस है वह एक अंजीर के अंदर जो स्वीटनेस होती है वो है कोई एडिट शुगर वगरा कुछ लुक्ष भी नहीं है यह कोई भी डाइबिटिक पैशेट भी एक खा सकता है इसके अंदर सिर्फ ड्राइफूट से पास्टरह के अंझीर आजु बदाम प्रिस्ता और खसकर्षौ उसके अलावा इसके अंदर कुछ नेएए सिंपल ड्राइ फूर्ट को बना दिया जाता है सेम ऐसे यह कलाकंद पुलाकंद में भी क्या करते हैं सिर्फ दूद को घोटके उसके अंदर शुगर एक्षग करते हैं जितना प्यूरिस दे सकें है। कि बहुत कुछ आट किया हुआ है जितनी सेंपल मिठाई हो सकती है तो मैं परसनली खुद भी मॉनिटर करता हूं और जो मेरे हलवाई हैं उनको क्लियरली बहुत लगा है कि जो चीज उनको चाहिए वो बताते हैं मुझे के मुझे यह इस क्वालिटी की चाहिए है मैं उनको प्रोवाइड करता हूं जो क्वालिटी मुझे चाहिए है वो बना के देते हैं आप बरेली से पंजाब में मतलब आवलेट्स खोड़े हैं पंजाब का अपने खानपान में देखा होगा स्वीट्स को पर क्या खास देखी हैं आपने क्या पंजाबी लोग क्या पसं का तो जो भरेलिफ स हमारी यूप की में जो स्वीट का कंट्रेंट ककलन जसे अकर इसमें परसंटेες शुगर का वह ज्याहता यहां पे लोग मीटा कम खाना पसंद करते हैं यह चुवे साथ वीछिजर यहं पर उसमें शुगर की जो परसंटेज एंद यह यूब घे Cambridge Yoopi त सबसे सब्सक्राइब है जो कि मिठाई के अंदर ड़ता है 42 रुपए गिलो चीनी आती है मिठाई 500 रुपए गिलो बिकती है तो उससे सस्ता कोई क्या मिला लेगा है और उससे सस्ता कुछ ही नहीं तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि कोई शुगर में कोई मिलावाट या उसकी जगे कुछ और चीज सस्ता करने के लिए यूस करता हुगा मिठाई के अंदर बेसिकली यह जितना आपको सस्ता करना शुगर उतनी ज्यादा आप कर दें उतनी मिठाई की कॉस्टिंग हमारी कमा एक चीज़ है कि बरेली की बर्फी फेमस जो नाम हुआ वो मूवी से हुआ लेकिन एक्चल जो रैसिपी बनाई वह मैंने बनाई उस नाम को यूटलाइज किया मैंने चार आउटलेट नहीं नहीं चारो आउटलेट मेरे खुद के अपने और अभी फ्रंचाइजी पे देने का प्लान इसलिए नहीं है छे मिमने रुक के कुछ आगे देखूंगा क्योंकि पहले जो बिजनेस एक्सपेंशन किया उसको कंट्रोल करना है अच्छे से सारी चीजे सिस्टमाइज हो जाए उसके बाद फ्यूचर में जब काम समल जाएगा अच्छे से मैनेज हो जाएगा सारा स्ट आप केपबल हो जाएगा उसको मैनेज करने के लिए उसके बाद विकन गोफ जो टेस्ट की बात जैसे आपके तीन आउटलेट्स अरड़ी खुले हुए जोगा प्याफ जी जी क्या से सभी जी बिल्कुल क्योंकि हमारा बेस किचिन जो है उससे में स्वीट्स मेरी 82 सेक्ट सबस्क्राइब मुहाली में इंड़स्ट्रियल एरिया में फक्ट्री एैन प्रिपल तो स्वीट्स तो रिकी जगे बननी है सारी मिठाई है वहीं से बंकर यहाँ जाए हो चारो आउटलेट सारी सारे आउटलेट में सेव ही मिठाई बनके जाती है एक ही जगे से तो टेस्ट चेंड उने का कोई मतला भी नहीं हाँ फूड में थोड़ा बहुत वेरियेशन होता है क्योंकि जो खाना है वह हर आउटलेट के डिफरेंट शेफ से किसी में अच्छा बनाता है तो वह अलग अलग शेफ की स्पेशालिटी के हिसाब से अलग अलग आउटलेट पे हैं जैसे अगर आपको चाइनीज खाना तो मैं आपको बोलूगा आप मेरे जीरकपर वाले आउटलेट को जाएगे कि उसका जो चाइनीज शेफ है वह बहुत 82 में डोसा बहुत अच्छा साउट इंडियन आपको बहुत अच्छा मिलेगा आपको मोहाली जो 19 सेक्टर चंडीगड है उसमें साउट इंडियन शेफ बहुत अच्छा है तो वह अलग अलग खाने में वेरियेशन होता है शेफ के पर हाँ अच्छा में एक्सपेंशन की प्लैनिंग है लेकिन एक लिमिट में रहके क्योंकि जब तक आप कंट्रोल ना कर भाएं चीज़ें ब्याउंड कंट्रोल काम कुछ भी नहीं करना है कि वैक्तरी एक है यहां से एक लिमिट एरिया तक मैं मैंनेज कर सकता हूं कि हाइस प्रिपेर और तक तो एरिया में देख सकता हूं लेकिन अगर हम जब दाइसों किलो मिटर हो गया है तो वहां मुझे मैनेज करने में दिक्कत आएगी या तो उसके लिए वहां पर एक कि अपील करना चाहूंगा कि एक बार मेरी उठाइए ट्राइजरू करें बाकि अगर उनको पसंद आता है तो जरूर वो दुबारा आएंगे मैं जाता हूं कि इतना तो डिफरेंस है कि मेरी स्वीट का टेस्ट थोड़ा सा अलग है और जगे से और जो भी इसको खाता है व हमारे बताया ना इसलिए मैं बिजनस एक्सपेंशन एक लिमिटेड एरिया में कर रहा हूं क्यूंकि मैं सर्विस देवां क्यूंकि अगर मैं बहुत जादा दूर कर लूंगा तो सर्विस देने में मुझको प्रॉब्लम आएगी इसलिए मैं यहां से मेरी फैक्री जस्ट 14 किलो मेंटर से तो अगर सपोस करें मेरे पास कोई आडर आता है कि आप मेरे को पांच कुंटल लड्डू चाहिए या दो कुंटल लड्डू चाहिए तो मेरा यहां से फोन जाएगा उदर पैक्री में प्रिपरेशन में जो टाइम लगेगा बस और ट्रांस्पोर्टेशन म मैक्सिमम हाफ है तो इसलिए क्योंकि कस्टमर को हम अच्छी सर्विस दे पाएं इसलिए हम सारे आउटलेट आस पास में आपको यह नहीं कहा के टेस्टी नहीं मिलेगी मैंने आपको बता इस प्रेशालिटी क्योंकि किसी भी रेस्टुरेंट की किसी भी जगे की यूएस कुछ लिमिटेड होती है आप अगर किसी स्वीट शॉप पर जाया मेरे आप काउंटर में देखेंगे आगम से कम पचास तरह की मिठाई हैं लेकिन यह तीन मिठाई ही क्यों सबस्यादा विक्ती क्योंकि इनका फीट पैग है कस्टमर को पसंद आता है उसके बेसिस पे हम और चीज़ के तो उसी तरह से हर आउटलेट पे हैं लिए हर शेफ हर चीज़ अची नहीं बना सकता है और अगर कोई कहता है कि वह रहे में से हंडरिट इस अच्छी बना सकता है तो मैं मांता हो गलत है